गुद मॉर्निंग फ्रास्ट वेल्ट चैटर फॉर्स पाट फॉर्स का चैटर नमबर फॉर्स हम आपका डिस्कस करें थे रिलेशन्स क्या होते हैं मैं आपको सुझा रही थी पढ़ा रही हमने बहुत सरे कुशन्स करें हैं इस पे बेस्ट को सुझा ऐसे बंगर फया संथक्या सक विर्सक्रण को से लिखिए रिखना तो आपको सी क्रीप्शन माइ डिरेवीर मत्यूर्स का विलक्या इस्ट तोि ज्लाउस बेदे़क्स करuleओद आए मेञा था करवा कि की पारगए सब्सक्राइँ सब्सक्राइब तो इस set में क्या elements है? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on, अब दिल 12 तो कोई साभी में एक element आज़ेंगे, एक set का उठार रहते हूं तो we have a, a belongs to r तो कि इसमें में को साथ है element इस relation में में को साथ है पूरी elements देना है जिनके a is equal to b और नहीं a and b दोनों परावना हो तो में इस relation का कैसा भी अहता है पें मुखा रूप a हमेशा आज़ें होगा लोगी a हमेशा कि इसके वरावा बबा इसके ही relation कैसा होगा reflex is second one, next, now let a over b में रांच हो आज़े, maaam जो 13-tria a over b arm है दिए अग्यार दिए संंधम हुगां इसा केजा है रिए आ की ऐसका मतलध रिख रिटाम पर रिख संहे टान धू अ इसको बिख रिला हो इसको कि ढुँवर बहु स्थ तो धी इसको बिख रूँटकर स्नुट अग्या अश्यक्जर्ण हुग्या एक और टी कुझे जो बतानी थी, वुर्में क्या बताया था? He called to find the set of all elements related to 1. तो इस set में वो elements बताओ जो 1 सी related लिए, बतार में a को 1 बो तो b क्या या हो सकता है, b से 1 की हो सकता है, सिर्फ 1 हो सकता है, क्योंकि a इकोष भी हो ला जही, तो दो elements in R that are related to 1, विन वोस elements from set A which are equal to 1, हैंस का set of elements related to 1. मदब अगर में 1 की इक वेरे स्लाग्स बदाओ, तो इसमिस रिफोसित A के element लाग्स लाग्स. Clear है? Then question number 10 देखे है, Give an example of a relation which is symmetric, but neither reflexive nor non. में aisa relation कुझे बताना है, तो symmetric दो है, पर non reflexive नहीं राग्स देगा. तो इसका solution देओ, मैंने led के कोई set बोगिया, 5, 6, 7, और उसके मैंने relation define किया है, इस relation मैंने elements देए 5, 6 or 6, 1. तो इस relation reflexive नहीं है, तो इस relation reflexive नहीं है, क्योंकि reflexive होने कि यह सारे elements आखने होरें चीह थे, नहीं है, इसका मतलब इस राग्स देए, नाओ 5, 6 belongs to R, और उसका मतलब इस स्यमेंट्रिक है, नाओ 5, 6 और 6, 5 तो R में है, लेकिन टीकी नहीं हो सची है, इन उनों को हटादू 5, 5 और 5 भी, आप में लजी देए 5 और 5 तो R में नहीं है, इसका मतलब इस राग्स दिन नहीं है, तो यह जो relation आ रहा है, यह स्यमेट्रिक है, बट ना तो reflexive है नहीं, मीचा है सरु आ नहीं है, यह स्यमेट्ट्रिक है यह में तो開始 कि इन टीकी बट धनाय्या है, कि अएम थैकी हिसे और सपने लिंगे और कि और के स्थैंगे में यहारिश्डरिक्र्ट्र सटपर प्तूरीभी एक और अर्म नहीं करेगा, उसकी डिलेशिं में हुई है एक अर्म इससे चोटा हो, बीचे एक और अर्म आता है, इसका नजब ए और बीचों कैसे है? ब्रावर है. Since A cannot be strictly less than it says, in fact A is equal to A, so the R is not just like this. Now, 1,2 belongs to R, as 1 is less than 2, but 2 is not less than 1, it says 2,1 belongs to R, we don't belong नहीं करेगा, इसके एक symmetric नहीं है, यह और सिलक्सिर भी नहीं है. So, आपके इसी ताइप से 3rd, 4th, 5th जो examples देने हैं उनके अंदर, वो आप try करिएगा, और next classes में हम यह जो exercises को complete करते हुए, आपके और जितने भी questions है, वो सब में करागे, और इस वाले equivalence relation जो हम पढ़ रहेते हैं, इसको हम आप bind up करेंगे, okay students, thank you.